हेलो my dear students, नमस्कार मेरे सभी प्यारे विद्यार्थियों, मैं Rajesh sir SSC CGL Pinnacle coaching पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को पता है कि टॉपिक चल रहा था अपना कौन सा, कोडिंग डिकोडिंग यानी कि कूट भाषा। और उस कूट भाषा में अपने पास क्वेश्चन हो चुके थे लास्ट क्लास में, लास्ट वीडियो में 450 यानी कि 450। और इस क्लास में आप देखोगे कि सर 451 451 से क्वेश्चन से यहाँ पर अपन सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन को हल करेंगे। तो इस क्लास में आपने देखा कि सर इसमें लोअर को 186 लिखा हुआ है, तो आप आगे इसमें ये लिखा हुआ है, आगे ये किसको क्या लिखेगा। सबसे पहले इसके अगर अपन नंबर डालें, क्योंकि जब अपने पास ऐसी आती है संख्या तो नंबर तो डालना ही पड़ेगा। और जब इसका नंबर डालेंगे ना तो नंबर में मेरे प्यारे बच्चों आपको यहाँ एल का आएगा 12, ओ का आएगा 15, डब्ल्यू का आएगा 23, ए का आएगा 5 और इसका आएगा 18। इसको लिखा हुआ है यहाँ पर 186 यानी कि 186। और जब 186 अगर ये लिखा हुआ है ना तो इसमें सबसे पहले अगर नंबर का ऐड करें तो सर 2 और 5 7 3 10, 10 और 5 15, 15 और 8 बोलोगे सर 23 होते हैं, यानी कि 2 कैरी लगा, 1 2 2 और 2 4, 4 और 1 5 और 2 7, 73 है। अब 73 से अगर मैं 86 निकालने की सोचूं यार कि यहाँ से देखो 1 और 2, 2 और 2 4, 5 2 7, 73 को मैं मल्टीप्लाई अगर 2 से करूंगा ना, 3 दूनी 6 और 7 दूनी 14, 146 होगा बेटा, ना कि 186 आएगा, ना कि 186। अब सोचो कि सर इसको मैं अपोजिट कर दूं, यानी कि इसको अगर मैं कहूं कि सर इसको विपरीत कर दें और एल का अपोजिट आप बोलोगे सर 15 होता है, ये 12 होता है, ये 23 का 4 होगा, ई का 22 होगा, 18 का 9 होगा, तो 5 और 2 7, 4 11 और 2 13, 13 और 9 22 होता है, यानी कि 2। और उसके बाद यहाँ पे 1 2, 2 और 2 4, 4 2 6, 62 हो गया। अब बासठ की बात करें, अब आप कहोगे कि सर बासठ को डबल कर दीजिए, तो बासठ को भी डबल करने पर मेरे प्यारे बच्चों आप सोचोगे कि नहीं आएंगे, आप सोचोगे कि नहीं आएंगे। तो यहां अगर अपन देखें कि सर सबका सम कर लिया कि बासठ हो गया, ये 146 हो गया। अब बासठ और 146 का भी अगर सम करें कि बासठ कर दिया और 146, और अगर इसका भी सम करोगे ना तो इसका भी सम करने के बाद मेरे प्यारे बच्चों नहीं आएंगे, इसका भी सम करने के बाद आपको नहीं आएंगे। सर किससे गुणा करें तो अगर आप देखो कि सर हमने लोअर था इसको अपोजिट कर लिया, विपरीत कर लिया, सम तो बासठ आया, लेकिन क्या बासठ के पहाड़े में ये आता है? आप बोलोगे सर तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तीन दूनी छह और सॉरी तीन दूनी छह हो गया, छह तीन अट्ठारह, वन एटी सिक्स, तब तो आ सकता है। अब ये थ्री कहां से आए? लेटर भी इसमें तो फाइव है सर, और थ्री की बात करें तो ऐसा हो सकता है कि अगर दोनों वोवल को हटा दें तो तीन कॉन्सोनेंट बच जाते हैं, तब तो हमारे पास इसका मतलब ये समझ में आ गया कि ये लॉजिक वो लगा सकता है। इसके लिए आपको चेक करना पड़ेगा इस वाले को भी और इस वाले को भी। अगर अपन चेक करें तो एम का अपोजिट आप बोलोगे कि सर मन 14 हो गया, यू का 6 हो गया, एल का और 15 हो गया, आई का इंडियन रेलवे 18 हो गया, इसका 8 हो गया, इसका 19 हो गया।
कि सर चार और छह दस और पांच पंद्रह, पंद्रह आठ तेईस होते हैं, तेईस और आठ कितने होंगे इकतीस, इकतीस और नौ चालीस होते हैं, चार, और यहां आपके पास एक है, दो है, तीन है, चार है, चार और चार आठ होते हैं। वोवल को हटाओ इसमें से, यू को हटाया, आई को हटाया, तो एक दो तीन चार है ना भाई, वन टू थ्री फोर, तो यहाँ आठ को चार से गुना किया अस्सी को, तो आठ चौके बत्तीस, थ्री ट्वेंटी। बिल्कुल सही बात है, वही लॉजिक लग रहा है, बिल्कुल सही बात है, वही लॉजिक लग रहा है, तो इसमें भी लगा दीजिए। ओ का अपोजिट आप बोलोगे सर बारह हो गया, फिर इसका ग्यारह हो गया, सात हो गया, अट्ठारह हो गया, पंद्रह का बारह हो गया, चौदह का कितना होता है तेरह होता है, ए का छब्बीस हो गया, एल का क्या हो गया बारह हो गया, सॉरी पंद्रह, एल का पंद्रह हो गया। तो ये तो सबके इनमें नंबर डाले, और नंबर डालने के बाद दो दो चार दो छह दो आठ, यानी कि दो दो चार दो छह दो आठ, बिल्कुल सही है। तो दो और एक तीन, तीन सात दस, दस और आठ अट्ठारह, दो बीस, बीस और तीन तेईस, तेईस और छह उनतीस, उनतीस और पांच चौंतीस होते हैं, चार कैरी लगी तीन, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ तीन ग्यारह, एक सौ चौदह, और मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, आप कहोगे सर मल्टीप्लाई कर दो, किस किस को हटाओ, ओ को हटाओ, आई को, ओ को, ए को, एक दो तीन चार, मल्टीप्लाई चार से कर दो, चार चौक सोलह, दो में चार चौक सोलह, चार एकम चार पांच, और ये चार, फोर फिफ्टी सिक्स, चार सौ छप्पन, जो किस में है, ऑप्शन नंबर डी में। समझ में आया क्वेश्चन कैसे हुआ, समझ में आया कैसे हुआ कि सबसे पहले इनका क्या किया, अपोजिट किया, विपरीत किया। अपोजिट करने के बाद, अपोजिट करने के बाद हमारे पास यहां कॉन्सोनेंट से गुना किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला, अगले वाले क्वेश्चन में आप देखोगे कि सर कोडिंग डिकोडिंग में ट्रेवल को ये लिखा हुआ है, तो उसी भाषा में इसको क्या लिखेगा, तो टी की बात करें तो प्यारे बच्चों टी के आप देखोगे सर उन्नीस है, वैसे चेक कर लेते हैं सर, बोलोगे उन्नीस से प्लस एक हुआ, अट्ठारह प्लस दो हुआ, एक है, तो सर यहाँ तेईस आ गया, वी का बी आ गया, पता नहीं चल रहा, ई का एम आ गया, तो क्यों ना सर सबसे पहले इनके नंबर डालने, और सबसे पहले जब इनके नंबर डालोगे तो मेरे प्यारे बच्चों नंबर अपन देखते हैं क्या होगा कि यहाँ टी है, टी का नंबर होता है ट्वेंटी, आर का होता है एटीन, ए का वन हो गया, ट्वेंटी टू हो गया, और ये फाइव हो गया, और ये ट्वेल्व हो गया। इसमें देखोगे कि सर ये नाइनटीन है, ये ट्वेंटी वन है, और सर यहां देखें कि अपने पास ये ट्वेंटी थ्री है, और फिर ये टू है, और फिर यहाँ थर्टीन है, और फिर ये सिक्स है। जैसे ही नंबर डाला तो हमें पता लग रहा है कि सर एक में तो प्लस हो रहा है, एक में यहाँ पे माइनस हो रहा है, और अपन देखें कि अपन सर किसको क्या करें, तो यहाँ क्रॉस भी कर सकते हैं। बीस में से देखें तो यहाँ क्रॉस में देखो बीस और ये प्लस में एक हुआ, ये प्लस में एक हुआ, ये अगर देखा तो सर यहाँ प्लस में एक हुआ, ये भी प्लस एक हुआ, ये क्रॉस में क्या प्लस एक हुआ, प्लस एक हुआ, सीधा सीधा नहीं तो प्लस में क्रॉस में कर दिया। ऐसे ही इसमें देखेंगे कि इसमें क्रॉस में कर दो, और इसमें जब क्रॉस करोगे अट्ठारह और एक उन्नीस, छह और एक सात होते हैं, छब्बीस और एक सत्ताईस होते हैं, पंद्रह और एक सोलह, चौदह और एक पंद्रह होते हैं, पांच और एक छह होते हैं, यानी कि एफ। तो अपने पास आया S G A P O F, तो यहां आएगा एस जी, एस जी के बाद ए पी ओ एफ, जो किस में मिला, ऑप्शन नंबर बी में, ऑप्शन नंबर बी में मिला। ये अपना राइट आंसर था, करेक्ट आंसर था, बिल्कुल समझ में आ गया। तो 452 के बाद नेक्स्ट 453, 453।
अब चार सौ तिरपन की अगर अपन बात करें तो चार सौ तिरपन में आप देखोगे कि सर इसमें कैसे हुआ। सबसे पहले अगर अपन देखें कि सर इनके नंबर डालो, और जब नंबर डालोगे तो मेरे प्यारे बच्चों नंबर होगा इसका एल का ट्वेल्व, ओ का फिफ्टीन, ए का वन और डी का फोर। अब इसमें देखोगे कि यहाँ नीचे लिखा हुआ है सत्ताईस, ये लिखा हुआ है चौबीस, ये लिखा हुआ है सोलह और ये लिखा हुआ है तेरह। ऐसा नहीं हो क्या कि ऐसा नहीं हो कि बारह का अपोजिट होता है पंद्रह, पंद्रह का अपोजिट होता है बारह। हाँ, ऐसे बिल्कुल हो सकता है कि सर इसने कहीं इसको अल्फाबेट के अकॉर्डिंग जमाया हो तो अल्फाबेट के अकॉर्डिंग बेटा वन हो गया, फोर हो गया, ट्वेल्व हो गया और ये फिफ्टीन। इसको नीचे लिखूं तो मैं ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी फोर है, सिक्सटीन है, थर्टीन है। अब अगर इसमें दिमाग लगाओगे कि सर वन का अपोजिट करो और वन का अपोजिट विपरीत होता है कितना ट्वेंटी सिक्स, और उसमें प्लस वन कर दिया ट्वेंटी सेवन आ गया। ऐसे ही फिर चार का अपोजिट तेईस होता है, तेईस में प्लस वन कर दिया चौबीस आ गया। ऐसे इसमें अपोजिट किया, अपोजिट किया, यानी कि अपोजिट करके और प्लस वन कर रहा है, ऐसे ही अपोजिट करके प्लस वन कर रहा है। समझ में आई बात? आप भी पहले इसको अल्फाबेट के अनुसार जमाओगे और अल्फाबेट के अनुसार पहले कौन आएगा, पहले बोलोगे सर आपके पास ई आया, पहले अपने पास ई आएगा, ई के बाद आई आएगा, आई के बाद के, फिर आपके पास आर, फिर एस और फिर टी। अब ई का अपोजिट we होता है, प्लस एक करेंगे यानी कि अपोजिट प्लस वन, तो वी में प्लस वन करेंगे तो डब्ल्यू, आई का अट्ठारह और एक उन्नीस, के का पी और एक सत्रह, क्यू अट्ठारह का एक और नौ दस, और उन्नीस का आठ और एक नौ, बीस का सात और एक आठ, ये बनेगा डब्ल्यू एस। लेकिन नंबर चाहिए उसको तो, तो नंबर मतलब तेईस है, उन्नीस है, सत्रह है, दस है, नौ है और ये आठ है, तो ट्वेंटी थ्री, उसके बाद नाइनटीन, तो नाइनटीन यही है बस, तो इसका मतलब यही है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, डी, विकल्प डी है प्यारे बच्चों। तो क्वेश्चन फोर फिफ्टी थ्री के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन अगला है फोर फिफ्टी फोर, चार सौ चौवन नंबर क्वेश्चन। और चार सौ चौवन नंबर क्वेश्चन में बात करोगे कि सर इसको ये लिखा हुआ है, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि माइनस वन प्लस वन, बिल्कुल वही तो है, वही है। तो यहां लिख भी दूंगा मैं कि सर फोर है, वन है, ये एटीन है, ये इलेवन है, यहां देखोगे थ्री है, ये टू है, ये सेवनटीन है, ये टेन है। आप कहोगे sir minus one plus one minus one और ये प्लस वन, इसका जब निकालोगे तो सबसे पहले माइनस वन, तो बीस में से एक गई बोलोगे उन्नीस, पंद्रह और एक सोलह होता है, चौबीस में से एक गई तेईस होते हैं, नौ और एक दस होता है, और सी में से एक जाओगे तो बी होगा, S P W J B, S P W J B, ये हो गया। तो चार सौ चौवन क्वेश्चन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर फिफ्टी फाइव, चार सौ पचपनवा क्वेश्चन। इसमें आप देखोगे कि सर प्रिंटर को अपने पास ये लिखा हुआ है, है ना। जब प्रिंटर को अपने पास ये लिखा हुआ है तो क्यों नाम इसके नंबर डाल लें कि सर सिक्सटीन है नंबर, एटीन है, नाइन है, ये फोर्टीन होता है, ये अपने पास ट्वेंटी है, ये फाइव है और ये एटीन है। इसमें देखोगे सर इलेवन, एटीन, एटीन, फोर्टीन, सेवन, फिर बाई नाइन ऐसे लिखा हुआ है।
कि आप देखोगे कि सर 16 से 11 कैसे आया, तो 16 से 11 के लिए आप करोगे कि सर माइनस हुआ होगा और माइनस नहीं होगा तो प्लस हुआ होगा। तो सबसे पहले ऐसा नहीं करें कि हम इनको अपोजिट में देख लें कि सर 16 के अपोजिट में 11 होता है, 18 के अपोजिट में 9 होता है, 14 के अपोजिट में आप बोलोगे सर 13 होना चाहिए था, 13 तो इसमें किसी में नहीं दिखाई दे रहा। लेकिन अगर वॉवल की बात करें तो वॉवल में देखोगे कि सर 9 का 18 हो गया, 14 का 14 रहा, 20 का 27 होता है, 5 का 5 ही रहा, 18 का फिर उसके बाद क्या हुआ सर इसका 9 हो गया। अब यहां जो 18 था उसका 18 ही रखा गया। अब मेरे प्यारे बच्चों 16 का तो अपने पास क्या होना चाहिए था 11, बिल्कुल 11 है, बिल्कुल 11 है। तो यहां क्यों ना सर इनको एक बार अपन सबसे पहले अल्फाबेट या फिर उल्टे क्रम में लिखें। उल्टे क्रम में अगर आप लिखोगे, आप बोलोगे कि सर सबसे पहले 18 लिख दूं तो 18 ये हो गया, 5 ये हो गया, 20 ये हो गया और 14 ये हो गया, 9 ये हो गया, 18 ये हो गया और 16 ये हो गया। यहां चेक करोगे कि नीचे सर लिखा हुआ है, नहीं ये काम करो, ये अगर बड़ा लग रहा है तो लॉजिक वाले की बात कर लीजिए ना। तो लॉजिक वाले की बात करोगे जैसे यहाँ 12 हो गया, ये 15 हो गया, ये 7 हो गया, 9 हो गया, 3, यहां नीचे लिखा हुआ है 15, 15, 29 और ये 24। अब इसमें आप देखोगे कि सर हमारे पास कौन कौन तो अपोजिट है, 3 और 24 ये अपोजिट है, उसके बाद देखोगे सर 20 और 7 ये अपोजिट है, 15 और 12 ये अपोजिट है, बाकी सेम है। इसका मतलब अल्टरनेट चल रहा है, और अल्टरनेट चल रहा है तो ये भी तो अल्टरनेट चल रहा होगा ना कि भाई पी का अपोजिट 11 हो गया, फिर 18 का 18 सेम रखा, आई का अपोजिट 18 हो गया, एन का सेम रखा 14, टी का अपोजिट 7 हो गया, आर का 9 रखा। समझ में आया? हाँ। अब यहां देखा कि सर हमारे पास जब ये अपोजिट चल रहे हैं, विपरीत चल रहे हैं, और इसका हम ऐसे निकाल लिया अल्टरनेट तो छोटे से निकाल लिया। इसमें देखो टी का क्या आएगा सर, टी का आएगा जी यानी कि 7, अच्छा ई का सेम रखना है यानी कि 5, आर का अपोजिट आएगा यानी कि 9, 13 का सेम रखना है 13, आई का 18 हो गया, टी का सेम रखना है 20, ई का 22 हो गया। तो अपने पास यहाँ देखो सात सौ उनसठ, ये अपने पास 759 और 759, 131, 82, 022, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर डी कौन सा है? ऑप्शन नंबर डी सही है, वो बिल्कुल राइट आंसर था, यानी कि अल्टरनेट चल रहा था, विपरीत चल रहा था। अगर ये बड़े वाले से आप लोगों को समझ में नहीं आता है कि जैसा अभी कर रहे थे दिमाग कम चला, तो हम छोटे वाले को भी ले सकते हैं। उसके पीछे रीजन क्या है, क्योंकि एग्जामिनर ने जब ये दिया है ना, ये दिया है छोटा वाला, तो इसको यूज में लेंगे जब वो हमारे को हिंट दे रहा है तो। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 455 के बाद 456, इसमें ये आपके पास काउ को जे जेड आर एफ ये लिखा हुआ है। अब कहोगे कि सर इसके अगर मैं नंबर डालूं तो ये 3 होता है बेटा, ये 15 होता है, ये 23 होता है, और ये 26 है, ये 18 है और ये 6 है। इसमें तो आपको साफ दिख रहा है कि सर इसमें क्रॉस कर दीजिए और प्लस में कर दीजिए। क्रॉस में किया तो प्लस थ्री, ये प्लस थ्री, ये प्लस थ्री। किसको पूछ रहा है? रेट को, तो आप इसमें प्लस थ्री कर दीजिए। तो यहां 20 और 3 करोगे तो 23 होगा, यानी कि डब्ल्यू एक और 3 क्या होगा आपके पास 4 होगा, 18 और 3 21 होते हैं, तो डब्ल्यू डी यू, तो डब्ल्यू डी यू एक में ही था जिसमें ऑप्शन नंबर सी में।
तो चार सौ फोर फिफ्टी सिक्स, चार सौ छप्पन वाला क्वेश्चन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर फिफ्टी सेवन, चार सौ सत्तावन। इसमें भी सर सबसे पहले नंबर डालें क्या, तो नंबर डालोगे तो आर का नंबर हो गया 18, आई का 9 हो गया, टी का 20 हो गया और यू का 21। इसके नीचे अल्फाबेट वाले इसका नंबर डालोगे डिकोड वाले का, तो डब्ल्यू का 23 होता है, एल का 12 हो गया, वाई का 25, एक्स का 24 हो गया। आप देखोगे कि सर इसके अंदर तो प्लस में 18 प्लस में 4 हुए, 9 प्लस में 3 हुए, फिर इसमें प्लस 5 हुए और 21 में प्लस 3 हुए, ऐसे हुए कि 4 फिर 3 फिर 5 फिर 3, ऐसे। आपने सोचा कि सर यहां प्लस ऐसे हुआ, ऐसे हुआ, तो ऐसा भी हो सकता था कि क्रॉस में करें तो क्रॉस में नहीं हुआ बेटा, 4 फिर 3 फिर 5 फिर 3 ऐसे हुआ। अब यहां आप चेक करोगे कि सर इसमें भी ऐसा ही हुआ था क्या, इस वाले में और इस वाले में चेक करोगे तो यहां बेटा यहां ए से एफ आया, ए से एफ आया, यानी कि यहां प्लस पांच हुआ, यहां प्लस फाइव हुआ, तेरह से सोलह जाओगे तो प्लस तीन होगा और एक से छह प्लस फाइव हुआ और यहां एन से जाओगे तो यहां चौदह और प्लस तीन होंगे। और इसमें भी अट्ठारह और चार नहीं बेटा पांच हुआ था, पांच हुआ था, फोर नहीं पांच हुआ था, अट्ठारह पांच तेईस होता। हाँ अब समझ में आया। तो इसका मतलब इसमें आप चेक करोगे तो तेरह में पांच जोड़ोगे, तेरह और पांच अट्ठारह होते हैं, फिर इसमें तीन जोड़ोगे तो नौ और तीन बारह होते हैं, इसमें पांच जोड़ोगे अट्ठारह पांच तेईस होंगे डब्लू, इसमें पांच जोड़ोगे तो छह होंगे, तो R L W F, R L W आपके पास आर एल डब्ल्यू, यहां तीन जोड़ोगे तो डी आएगा ना, हाँ तीन बेटा, यहां पे plus five three plus five three, तो ये बेटा डी आएगा प्लस डी, यानी कि आर एल डब्ल्यू डी जो किसमें है, ऑप्शन बी में, ऑप्शन बी में था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपने स्क्रीन के ऊपर होगा 458, 458, और 458 नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो यहां वन को लिखा हुआ है, देखो कैसे, इसको तो अपन आराम से कर सकते थे ना कि भाई ये 15 का तो 15 रख दिया, चौदह दूनी अट्ठाईस कर दिया और यहां पांच दिया पंद्रह। इसका मतलब क्या हुआ कि यहां 15 का सेम नहीं रखा, इसको भी मल्टीप्लाई किया है, इसको भी मल्टीप्लाई किया है, और वो किससे किया है तो चलो चेक कर लेते हैं। मल्टीप्लाई वन से किया, मल्टीप्लाई टू से किया, मल्टीप्लाई थ्री से किया, ऐसे ऐसे ही अगर सिक्स की बात करें तो सर मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो उन्नीस से कम उन्नीस और नौ दूनी अट्ठारह होता है बेटा, तो यहां पर हो जाएगा एटीन और चौबीस या बहत्तर होते हैं तो ये हो जाएगा सेवेंटी टू। तो चेक कर लो नाइनटीन एटीन सेवेंटी टू किस में था, ऑप्शन सी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन 459, चार सौ उनसठवा, और 459 की बात करोगे कि सर इसको ये लिखा हुआ है, इसका मतलब सर क्यों ना हम इसके नंबर डालें पहले। और बेटा नंबर डालोगे ना तो 13 होता है, ये 15 होता है, ये 14 हो गया, 20 हो गया, 8 हो गया, और 8 के बाद ये 12 हो गया, 12 के बाद 25। यहां नीचे देखेंगे तो नीचे आपको यहां दिखाई देगा, और नीचे में क्या देगा तो प्यारे बच्चों नीचे आपके पास यहां दिखाई देगा हमारे पास क्या, कि सर डी है, फोर हो गया, सेवन हो गया, थर्टीन है, फिफ्टीन है, नाइनटीन है, टेन है और उसके बाद एटीन है। सभी में अगर बात करें कि सर प्लस में क्या हो रहा है तो आप चेक करोगे कि सर पंद्रह में प्लस एट हुए, यहां तो हमें दिख रहे हैं कि सर फिफ्टीन में प्लस एट हुए, लेकिन अगर बात करें कि यहां फोर्टीन है, फोर्टीन में यहां माइनस हुए, बीस से सर प्लस माइनस हुए, एट से नाइनटीन हुए। अब ऐसे ही अगर प्लस माइनस इसमें करेंगे तो प्लस माइनस में देखेंगे सर क्रॉस में करके देख लेंगे, और मेरे प्यारे बच्चों क्रॉस में जब नहीं होता है तो सीधे सीधे भी हो सकते हैं, या फिर इनको अपन उल्टा भी कर सकते थे। अब चेक करेंगे, देखो यहां मेरे पास थर्टीन था, अब थर्टीन से आपने देखा कि सर यहां पर फोर है और वन प्लस थ्री ऐसे भी हो सकता है, वन प्लस फाइव, लेकिन सिक्स नहीं है। अगर मैं बात करूं कि सर इसमें हमारे पास क्या, अगर मैं करता कि सर इनको उल्टा, और उल्टा अगर मैं करता यानी कि किससे, वाई से, तो वाई से प्यारे बच्चों पहले अगर मैंने 25 लिखा, फिर 12 लिखा, फिर 8 लिखा, फिर 20 लिखा, उसके बाद 14 है, फिर 15 है और then उसके बाद 13, नीचे लिखा हुआ है 4 and 7 and 13 and 15 and 19 and 10 और 18। अब इसमें अगर मैं चेक करता हूं तो यहां दिखेगा आपको क्या कि सर 25 से 4 कि हो सकता है कि सर प्लस फाइव हो, 12 में प्लस फाइव हो, 8 में प्लस फाइव हो। यहां देखें तो आपको दिखेगा सर माइनस फाइव हो। इसमें देखोगे कि 14 से, भाई यहां 14 से दिख रहा है, 14 से आपको दिखा कि सर 19 है, क्योंकि वहां हमने उसको उल्टा लिखा था, और जब उल्टा लिखा था तो आपने देखा कि सर यहां तो प्लस फाइव जैसा दिख रहा है, यहां माइनस फाइव दिख रहा है, यहां आपके पास प्लस फाइव दिख रहा है। तो आपने देखा कि यहां प्लस फाइव था बारह में, सॉरी यहां माइनस फाइव था बेटा, माइनस फाइव, बारह में से पांच के साथ। क्या चला लॉजिक, क्या लगा कि sir plus five minus five plus five minus five, और कब लगा कि सर सबसे पहले उनको रिवर्स यानी कि अपोजिट में लिखा, विपरीत पीछे से आगे लिखा, और ऐसे निकालना किसका है, हेडिंग का। तो पहले आगे से लिखेंगे सेवन, फिर फोर्टीन है, नाइन है, फोर है, वन है, फाइव है और ये एट है। सर पहले प्लस फाइव तो सात और पांच बेटा बारह होते हैं, यानी कि एल, माइनस फाइव करेंगे तो आई, प्लस फाइव करेंगे तो नौ और पांच चौदह एन होता है, माइनस फाइव करेंगे तो आपको ये तीस में से माइनस फाइव यानी कि पच्चीस होगा, पच्चीस में बेटा वाई होगा ना। हाँ बिल्कुल, अगर अपन बात करें एल आई है और एल आई के बाद आप चेक करोगे एन, हाँ फिर ये वाई होगा, आगे यहां मिल गया आपको ऑप्शन नंबर किस में, ए में, तो आगे जाने की नीड ही नहीं थी, जरूरत नहीं थी। तो अपने पास क्वेश्चन हो गया कौन सा कि sir L I N Y F का 459 का। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास 460 यानी कि 460, और 460 वाले सवाल की अगर अपन बात करें कि इसमें क्या होगा, सबसे पहले चेक करते हैं क्या लॉजिक लगेगा।
इस इंटरेक्ट को अगर बात करें कि नंबर की तो नाइन हो गया, फोर्टीन हो गया, टी ट्वेंटी हो गया, उसके बाद फाइव हो गया, ये एटीन है, ये वन है, ये थ्री है और ये क्या है ट्वेंटी। यहां चेक करोगे टी की बात करें तो सर टी में देखोगे ट्वेंटी होता है, फोर्टीन है, नाइन है, ये एटीन है, ये फाइव है, ये टी ट्वेंटी है, सी का थ्री है और ए का वन है। इसमें चेक किया और जब इसमें देखा आपने ऐसे तो यहां चेक किया कि सर हमने सबसे पहले देखा कि इसमें अगर सीधा सीधा करें, सीधे सीधे में आपको ये समझ में आएगा क्या? बिल्कुल सर सीधे सीधे में तो कुछ भी नहीं है। लेकिन अगर हम इसको उल्टा करें यानी कि आपस में क्रॉसिंग में करें तो क्रॉसिंग में आप देखोगे कि सर 20 का तो 20, 1 2 3 4 5 6 7 है। अब 3 3 से करें तो 9 से 9 सेम रहेगा, ये सेम रहेगा, ये सेम रहेगा। लेकिन आगे अगर आप चलोगे आपके पास, हाँ आगे हम 5 का 5 रहेगा, 18 से लेकिन 1 आया, 20 का 20 रहा, हाँ बिल्कुल सही बात है। अब इसमें अगर देखें कि सर इसको अल्टरनेट क्रॉसिंग में करें कि दो दो को लेके चले कि दो को हमने यहां से उठाया यहां रख दिया, उसके बाद 20 को देखा या ऐसे कर सकते हैं 9 का 9 रखा, 20 का 20, 14 का 14, बिल्कुल सही रख सकते हो। आगे आपने देखा सर 1 का 1 रखा हुआ है, 20 का 20 रखा हुआ है, 3 का 3 रखा हुआ है, चलो अच्छी बात है। 18 का 18 रखा हुआ है, 5 का 5, दोनों सेम रखे हुए हैं, सारे के सारे सेम लेटर हैं, सारे सेम लेटर हैं तो आप भी क्रॉस कर दो और क्रॉस करोगे तो तीन तीन को ऐसे और दो दो को ऐसे क्रॉस करो। सबसे पहले टी आएगा, फिर ए आएगा, फिर एस आएगा, फिर आर आएगा, फिर यू आएगा, फिर आपके पास वाई आएगा, ए आएगा और डी आएगा। कौन सा आ गया? T A S R U Y A D, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी मिला। यानी कि हमें ये समझ में कैसे आया 460 कि सर अपने पास देखा सारे लेटर वही तो थे, बस इंटरचेंज करके रखना था और इंटरचेंज करके रखा। तो मेरे प्यारे बच्चों चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए मेरे प्यारे बच्चों 461 चार सौ इकसठवां क्वेश्चन जो अपने पास है, इसमें देखिए कि सर इसका कैसे निकालना है। तो अगर अल्फाबेटिक के नंबर की अगर अपन बात करें तो यहां आपको दिखाई देगा कि अपने पास जो एस है ना, इसके अल्फाबेटिकल में नंबर की अगर अपन बात करें तो एस में देखा आपने 19 है, ई का 5 है, ये 13 हो गया, ए 1 हो गया, 14 हो गया, ये 20 है, ये 9 है और ये क्या है 3। इसमें देखोगे 14 है, 4 8 है, पता नहीं है कि 14 ही है, ये 14 मान लेते हैं, 4 मान लेते हैं, 8 5 2 9 और ये 3। अच्छा 1 है, 2 है, 3 4 5 6 7 8 है, 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है, यानी कितने अपने पास हैं। अब आप यहां चेक करोगे कि सर कैसे हुआ होगा कि अगर 1 और 9 को मैं ऐड करूं तो 10 होते हैं और 10 का 1 लिख दिया होगा। 5 में आपने देखा कि सर 4 हो सकता है, 1 3 4 हो गया, 1 का 1 लिखा, 1 प्लस 4 5 होता है, 2 प्लस 0 2 9 9, हाँ ऐसे हो सकता है कि सर 3 का 3 रखा, 9 का 9 रखा, 2 प्लस 0 2 हो गया, 1 प्लस 4 किया 5 हो गया, उसके बाद यहां आ गया 8, अब 1 प्लस 3 किया, इसमें रख दिया आपने 4।
अब वन प्लस नाइन क्या होगा तो टेन, और टेन में भी वन प्लस जीरो क्या होगा तो वन। अब बचा अपने पास एक तो कौन बचा, फोर बचा, एक अपने पास कौन बचा, एट बचा। अब यहां फोर बचा है और एट बचा है। आप सोचोगे कि सर ये फोर और एट कहां से आए होंगे, कि जो हमारे पास ये फोर और एट आए हैं ना, तो ये कहां से आए होंगे, तो मेरे प्यारे बच्चों ये वोवल होंगे। और वोवल की बात करें तो वोवल में आपके पास यहां दिखाई दिया होगा कि सर अपने पास अपोजिट भी हो सकता था, लेकिन अपोजिट होता तो बाईस होता, और बाईस का हाँ योग चार हो सकता है। एक का अपोजिट छब्बीस हो गया, यानी कि एक का जेड होता है छह और दो आठ होते, लेकिन उसके तो यहां तो पांच है, यहां तो अपने पास फाइव दिखाई दे रहे हैं। तो देखिए कि अपने पास अगर देखें कि ए जो है ई और ई का अपोजिट होता है वी, यानी कि बाईस और दो और दो बेटा होते हैं चार। उसके बाद बात करेंगे सर ये जो अपने पास वोवल था एक, और यहां ए का अपोजिट होता है ट्वेंटी सिक्स, और यानी कि दो और छह को ऐड करते तो बेटा एट होते, आठ होते, बिल्कुल सही है। अब यहां आठ आ गए, सही है, आठ आ गए। नौ का अगर नौ का करते अपोजिट, नौ का अपोजिट अट्ठारह, वन प्लस एट करते ये तो नाइन आते, ठीक है भाई। यानी कि इसमें क्या हुआ कि सर अपने पास जो कॉन्सोनेंट है ना उसमें तो प्लस कर रहा है, यानी कि वन प्लस सिक्स सेवन कर देगा, आर का वन प्लस एट नाइन कर देगा, ए का अपोजिट करेगा और छह और दो आठ होते हैं, आठ रखेगा, सी का थ्री रखेगा, टी का यानी कि टू आ जाएगा, आई का इंडियन रेलवे नौ रखेगा, सी का सी थ्री रखेगा, ई का वेरी चार रख देगा, बिल्कुल। तो seven nine eight three two nine three four, यानी कि option number B, option number B अपने पास बिल्कुल राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 462 यानी कि चार सौ बासठवां, और 462 की अगर अपन बात करें कि यहां अपने पास जो ये अल्फाबेट दिए हुए हैं नेमली, इसके नंबर डालने की 14 हो गया, 1 हो गया, 13 हो गया, 5 हो गया, ये 12 है, ये 25 है, इसको लिखा हुआ है वो 74, और 74 जब लिखा हुआ है तो यहां आप ऐड करो एक बार इनका, चार पांच तीन आठ पांच तेरह और दो पंद्रह और पांच बीस, आप बोलोगे सर दो है, कैरी दो हो गई, एक दो दो तीन तीन दो पांच, पांच और दो सात, यानी कि सेवेंटी है, लेकिन यहां सेवेंटी फोर है, तो सेवेंटी फोर है तो प्लस में फोर कर दिया। अब प्लस में अगर फोर किया है तो या तो हो सकता है कि इन वोवल को हटा के फोर हो, इसके लिए ये चेक करवाएगा। यहां थर्टीन है, वन है, फोर्टीन है, वन है, सेवन है, फाइव है, सबको अगर मैं ऐड करूंगा तो ऐड करने के बाद अपने पास आएगा यहां पे तीन चार पांच, सॉरी तीन और एक चार, चार और चार आठ, आठ और एक नौ, नौ और सात सोलह, सोलह और पांच इक्कीस होते हैं, कैरी दो हो गई है तो एक और ये दो, दो के बाद दो और दो चार, फोर्टी वन और प्लस में चार, इसमें चार कैसे आएगा कि सर इसमें वो वाले एक दो तीन, नहीं प्लस में फोर ही हो रहे हैं बेटा, प्लस में फोर ही हो रहे हैं, ये फिक्स है तो फिक्स है। तो इसमें अगर बात करेंगे तो थर्टीन प्लस में ट्वेंटी वन प्लस में नाइनटीन प्लस में एट प्लस में फाइव और प्लस में एटीन, सबका सम करना है, सबको ऐड करना है। तो यहां आपके पास आएगा तीन और एक चार, चार नौ चार तेरह, तेरह और आठ इक्कीस, इक्कीस पांच छब्बीस, छब्बीस और आठ चौंतीस होते हैं, तो ये थ्री सॉरी फोर आ गया, कैरी थ्री आ गई, एक दो और एक तीन चार, चार एक पांच, पांच तीन आठ आ गए, एट्टी फोर प्लस में एट कर देंगे, सॉरी फोर कर देंगे तो ये आ जाएगा अपने पास एटी एट, जो किस में है, ऑप्शन नंबर ए में। जो ऑप्शन नंबर ए में है, इसका मतलब ये राइट आंसर है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो क्वेश्चन 462 के बाद नेक्स्ट है 463, चार सौ तिरसठ हुआ। अब चार सौ तिरसठ वाले क्वेश्चन की बात करोगे कि सर इसको पहले कैसे डालें, तो वही प्यारे बच्चों एक बार अल्फाबेट्स के नंबर डाल लेते हैं ना कि 16 है, 18 है, 15 है, 6 है, 1 है, 14 है और ये 5 है। इसमें डालोगे 11 हो गया, ये 15 हो गया, ये 12 है, ये बेटा ये 3 है, ये 26 है, 11 है और ये 22 है। तो देखो कितने हो गए, चलो चेक कर लेंगे। यहां आप देखोगे कि सर 16 से 11 हो सकता है कि माइनस फाइव हो, अच्छा 16 से 11 माइनस फाइव हो, 18 से 15 माइनस थ्री हो, 15 से 12 माइनस थ्री हो, माइनस थ्री और माइनस आपके पास वन आ रहा है, फिर माइनस थ्री आ रहा है, फिर उसका अपोजिट आ रहा है। तो कहने का मतलब है कि सर या तो ये देखें कि एक दूसरे के विपरीत हो सकते हैं, अल्टरनेट चल सकते हैं। अल्टरनेट कैसे कि ये अपोजिट है, ये अपोजिट है, ये भी अपोजिट है और ये भी अपोजिट है। इसमें देखा सर माइनस थ्री हो रहा है, ये माइनस थ्री हो रहा है और ये भी माइनस थ्री हो रहा है, ये वाला लॉजिक लगा और ये लॉजिक लगा है तो डी का अपोजिट आप बोलोगे सर डब्ल्यू होता है ना, और नौ में से माइनस थ्री गए तो छह बचेंगे यानी कि एफ। एस का अपोजिट करो आप बोलोगे एच, ओ में से पंद्रह गए यानी कि बारह बचेंगे, और बी का अपोजिट करो तो बी का अपोजिट करोगे तो आपके पास यहां पे आएगा क्या, वाई। ई की बात करें तो यहां माइनस थ्री करोगे तो बी आ जाएगा यानी कि टू, और यहां आप बात करोगे वाई का अपोजिट ये भी बी आएगा, तो डबल बी लास्ट में किस में है सर, दो में है कि W F H L Y double B, option number D आ गया, ऑप्शन नंबर डी आया 463 में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 464, 464 की अगर अपन बात करें तो मेरे प्यारे बच्चों यहां आप चेक करोगे कि आंसर इसमें क्या आएगा। तो चलिए बात करते हैं। रॉकेट को ये लिखा हुआ है, अब जब रॉकेट को ये लिखा हुआ है तो सर इसके नंबर डालने में क्या दिक्कत है, तो 18 हो गया, 15 हो गया, ये 3 हो गया, 11 हो गया, 5 हो गया, ये 20, नीचे लिखेगी सर 2 है, ये 14 है बेटा, उसके बाद ये 17 है, 17 के बाद 19 है, फिर 4 है और फिर 10 है। तो इसमें आपको साफ साफ दिख रहा होगा वैसे तो क्या कि हमने चेक किया 18 से, यहां देखा माइनस वन है, यहां भी माइनस वन है, इसमें माइनस वन है, क्रॉसिंग चल रहा है बेटा, क्रॉसिंग चल रहा है तो सभी में क्या चल रहा है, माइनस वन। ऐसे ही इसमें भी जब माइनस वन करोगे तो यहां 20 में से एक कम 19, 15 में से एक कम 14, 14 में से एक कम 13, और यहां देखोगे 5 में से एक कम 4 डी, 3 में से एक कम बी और 9 में से एक कम 8। एस एन एम, तो एस एन एम एक में ये डी बी एच जो किसमें है, ऑप्शन नंबर ए में, जो ऑप्शन नंबर ए में है इसका मतलब ये बिल्कुल राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है। तो 464 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 465, 465, और 465 वाले की बात करें तो सर इसमें सुपर को ये लिखा हुआ है, तो इसके नंबर डालेंगे तो सर ये 19 हो गया, ये 21 है, ये 16 है, ये 5 है, ये 18 है। नीचे लिखा हुआ है आपके पास 9 और ये 22, ये 11, ये 6 और ये 8। अब यहां आप चेक करोगे कि सर अपने पास कैसे हुआ कि 19 से देखा, 19 से देखा, 22 है, सबसे छोटी है 5 है, फिर 6 आ रहा है, 18 है, 19, 19 का 9। अगर मैं कहूं कि अपोजिट, तो बिल्कुल बेटा अपोजिट की बात करें तो अपोजिट तो इसमें कोई से नहीं हो रहा। लेकिन अगर यहां इसको क्रॉस में करूं, अगर सोचूं कि सर 9 है और ये 8 दे रखा है, अब इसमें अगर अपन देखेंगे कि सर इसको क्यों ना उलट दें, उलट दें तो अपन देख लेंगे कि उलटने पर क्या आता है। कि उलटने पर सबसे पहले मैंने कहा कि 18 आ गया, फिर 5 आ गया, फिर 16 आ गया, फिर 21 आ गया, फिर 19 आ गया। नीचे मैंने लिखा हुआ है 9, फिर ये 22 है, फिर 11 है और फिर ये 6, फिर 8 है। अब समझ में आ गया कि ये अपोजिट है, ये अपोजिट है, ये अपोजिट है, ये अपोजिट, सारे ही क्या है, अपोजिट है, सारे ही अपोजिट है। कि हनी सिंह था, फ्यू था, उसके बाद कपिल था, एवरी था, इंडियन रेलवे था। अब इसमें भी अपोजिट करें तो सर एल का अपोजिट पीछे जाना चाहिए, एल का अपोजिट ओ, ओ का एल, एफ का यू, टी का जी और वाई का बी। कौन सा आएगा, बी जी यू एल ओ। किसमें मिला, ऑप्शन ए में, ऑप्शन ए नंबर मिला, तो राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास 466, चार सौ छियासठवां, चार सौ छियासठवें क्वेश्चन की बात करें तो देख लेते हैं कि सर इसमें क्या आएगा। इतनी बड़ी संख्या अगर दे रखी है तो इसका मतलब है क्या कि इसका मतलब है कि सर इसमें कुछ क्या होगा, जैसे ये 20 है, 40 है, ये 10 है, 36 है, 26, 18, 28 और ये 2 हो सकता है और ये 24 हो सकता है। कि यानी कि 20 दूनी 40 हो गया, 5 दूनी 10 हो गया, 18 दूनी 36 हो गया, कि मल्टीप्लाई 2 हो रहा है। समझ में आ गया कि मल्टीप्लाई 2 हो रहा है, तो क्यों ना इसमें भी मल्टीप्लाई 2 कर दें। तो जब मल्टीप्लाई 2 करोगे तो 1 इंटू दो, दो आ गया, 21 दूनी 42 होता है, 4 दूनी 8, 9 दूनी 18, 20 दूनी 40, 15 दूनी 30 होता है, 18 दूनी 36 होता है, 25 दूनी 50 होता है। तो यहां देखोगे 24 28, तो 24 28 बेटा ये रहा 24 28, 18 40 30 और 36 50, जो किसमें मिला, ऑप्शन बी में, ऑप्शन नंबर बी में मिला, तो वो अपना राइट आंसर हो गया, करेक्ट हो गया 466।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 467, 467 वाले क्वेश्चन की बात करोगे कि सर इसमें अगर अपन नंबर डालें तो प्यारे बच्चों यहां जब नंबर डालोगे ना तो यहां अपने पास इनकी पोजीशन आ जाएगी 19, ये 9 है, ये 12 है, ये 22 है और उसके बाद है 5 और ये 18। नीचे डालेंगे कि सर यहां अपने पास 10 हो गया, ये 4 हो गया, ये 17 हो गया, ये 13 हो गया, ये 24 हो गया और ये 17 हो गया। आपने देखा सर 19 है, 19 है, 10 है, 19 से क्रॉस में करें तो यहाँ माइनस टू हुआ, माइनस टू, यहाँ पर आपके माइनस फोर फाइव हो रहा है, यहाँ अपन देखें अट्ठारह से माइनस फाइव, माइनस फाइव और ये माइनस जो भी, हाँ हाँ माइनस फाइव। तो चलिए अपने पास यहाँ चेक करते हैं कि क्या होगा कि सर आपने क्रॉसिंग में देखा तो क्रॉसिंग में यहां ऐसे अगर अपन चलें तो आपके पास हो रहा है कि सर माइनस टू, इसमें भी हो रहा है माइनस टू, लेकिन इसमें हो रहा है माइनस फाइव। अगर ऐसे इसमें अगर चेक करें तो यहां अपने पास हो रहा है सर, यहां हो रहा है माइनस फाइव और माइनस फाइव हो रहा है, यहां भी हो रहा है आपके पास माइनस फाइव, लेकिन पांच से चौबीस की बात करें ना तो इकतीस और इकतीस में से आप देखोगे कि सर पांच सात, ठीक है भाई, इकतीस यानी कि पांच छह और एक सात, माइनस सेवन हो रहे। अब जो ये लॉजिक लगा कि सर क्रॉस में किया माइनस टू हुआ, फिर माइनस फाइव हुआ, तो मेरे प्यारे बच्चों क्यों ना अपन इसको ऐसे करें कि सबसे पहले कि इसमें उल्टा करके देख लें या अल्फाबेट के अकॉर्डिंग भी जमा के देख सकते हैं। तो अल्फाबेट के अगर अकॉर्डिंग जमाएंगे तो पहले कौन आएगा, आप बोलोगे सर ई आएगा, ई के बाद कौन आएगा, आप बोलोगे आई आएगा, फिर कौन आएगा, आप बोलोगे सर एल आएगा, एल के बाद आपके पास आर आएगा और आर के बाद एस आएगा और फिर वी आएगा। और इसमें नीचे नंबर डाल लिए सर दस हो गए, फिर चार हो गए, फिर सत्रह हो गए, फिर तेरह हो गए और ये चौबीस हो गया और ये सेवनटीन सत्रह हो गया। अब अगर यहां चेक करूं मैं और यहां अगर अपन चेक करेंगे कि सर ये तो पांच था तो प्लस पांच हुआ होगा, नौ था माइनस फाइव हुआ होगा, प्लस फाइव हुआ होगा, माइनस फाइव, ऐसे ही तो चल रहा है। तो यहां अपने पास प्लस फाइव माइनस फाइव ऐसे चल रहा है, लेकिन जमाना था, क्या करना था, जमाना था, लेकिन किससे, अल्फाबेट के अकॉर्डिंग। अब अल्फाबेट के अकॉर्डिंग अपन जमाएंगे तो ये पहले इसको जमाओगे तो आपके पास आएगा सर ए होगा, ए का मतलब एक नंबर, एक नंबर, और फिर आएगा आपके पास फाइव, फिर आएगा कितना आपके पास इलेवन, इलेवन के बाद आएगा फोर्टीन, फोर्टीन के बाद आएगा आपके पास एटीन, और एटीन के बाद आएगा नाइनटीन, और फिर आएगा ट्वेंटी। आप कहोगे प्लस फाइव, तो यहां प्यारे बच्चों प्लस फाइव करोगे तो एफ आएगा, माइनस फाइव जेड आएगा, और फिर प्लस फाइव ग्यारह पांच सोलह होता है, एफ जेड पी, तो एफ जेड पी है। फिर आपके पास माइनस फोर करोगे, सॉरी माइनस फाइव करोगे तो आई आएगा, ठीक है भाई। आप देख लो किसमें है, एफ जेड पी आई, किसमें मिला, ऑप्शन बी में। तो 467 467वें क्वेश्चन में अपने पास ऑप्शन बी मिला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 468, चार सौ अड़सठवां। अब चार सौ अड़सठवें की बात करेंगे तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि सर इसमें क्या होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों इसमें सबसे पहले नंबर चेक करें तो नंबर में आपने देखा 16 है, ये 12 है, ये 5 है, ये 1 है, ये 19 है, ये 1 है, ये 14 है और ये 20 है। इसमें देखा कि सर 2 है, 6 है, फिर 13 है, फिर 17 है, फिर उसके बाद 21 है, फिर ये आ गया आपका 15, फिर आ गया 2 और फिर आ गया 20। इसमें अगर मैं चेक करूं कि सर सीधे सीधे में तो नहीं पता लग रहा, अगर क्रॉसिंग में चेक करें तो क्रॉसिंग में आप देखोगे कि सर 16 है, ये 17 है, तो यहां प्लस वन हुआ होगा, 12 से 13 प्लस वन हुआ होगा, 5 से 6 प्लस वन, 1 से 2 प्लस वन, ऐसे है। क्रॉसिंग में उन plus one plus one plus one और प्लस वन ऐसे हुआ। तो क्यों ना अपन भी ऐसी करें कि इसमें 4 वाले को यहां पहले पीछे लेके जाएं, तो यहां 4 और 1 5 हो गया, 9 और 1 10 होगा, 19 और 1 20 होगा, 20 और 1 21 होगा। और उसके बाद, उसके बाद इसको आगे लेके आए तो 5 और 1 6 होगा, 3 और 1 4 होगा, 14 और 1 15 होगा और 1 और 1 2 होगा। ये आंसर आएगा। U T J E F D O B किसमें मिला? बिल्कुल इसके सामने ही लिख दिया हमने, ऑप्शन नंबर बी में मिला। इसका मतलब 468 का आंसर आ गया ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी कि 469 और चार सौ उनहत्तर। 469 की बात करेंगे सर, सबसे पहले इसमें ऐसा दिया हुआ है तो क्या डालना पड़ेगा? नंबर डालना पड़ेगा। और जब नंबर डालेंगे तो यहां 16 है बेटा, यहां 18 है, या 9 है, या 3 है और यहां 11 है। अब जब ऐसी बात है तो सबका सम करें तो 30 से बहुत ज्यादा जाएगा, लेकिन अगर डिजिट का एक बार सम करके देख लूं ना तो 6 और 1 7 होता है, 8 और 1 9 होता है, और प्लस में 9 हो गया, प्लस में 3 और प्लस में 2 हो गया। ठीक है भाई। अच्छा अब चेक कर ले, 9 और 9 18, 18 और 7 25 होते हैं, 25 और 3 28 और 2 30, बिल्कुल ये ऐसे हुआ। ऐसे इसमें चेक कर लेना। अब आंसर अगर अपन निकालेंगे इसके तो यहां अपने पास इसका आंसर कैसे आएगा सर? 3 होता है, 18 होता है, 1 होता है, 26 है और 25 है। इन दोनों को ऐड कर दो, इन दोनों को ऐड, तो ये 3 हो गया, 9 हो गया, 1 हो गया, 8 हो गया, 7 हो गया। तो 9 और 1 10 और 8 18, 18 और 7 25 होते हैं, 25 और 3 28 होते हैं, यानी कि 28। ऐसे भी हो सकता है बेटा, ऐसे भी हो सकता है, लॉजिक कैसे भी लगा सकता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है कि सर you को 14, 21 ऐसे लिखा हुआ है। तो यहां आपने साफ वैसे नजर निकाल लिया होगा, 21, फिर ये 14 है, ये 18 है, ये 5 है, ये 1 है और ये 12 है। इधर देख रहे हैं तो 14 दिख रहा है, 21 दिख रहा है, 15 जैसा दिख रहा है और 21 15 नहीं है बेटा, यहाँ 5 है, ये 5 जैसा दिख रहा है, 5 के बाद 18 जैसा है, 12 है और 1 है। बिल्कुल एक चीज ये समझ में आई क्या कि जो 21 था ना इसको यहां रखा, 14 था इसको यहां रखा, 18 इधर रखा, 5 को इधर रखा, 1 इधर, 12 इधर, आपस में क्रॉस करके बस नंबर डाल के रख दिए। ऐसे ही आप इसमें नंबर डाल के रख देना। तो यहां पहले आएगा 9, फिर आएगा 1, फिर आएगा आपस में रखोगे तो 23 और 18, फिर आएगा आपके पास 25 और 1। अब चेक कर लो।
Nine one two three, nine one two three one eight two five one, जो किसमें मिला? ऑप्शन नंबर डी में, ऑप्शन नंबर डी में मिला, तो ये राइट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है 470 के बाद 471। अब 471 में देखोगे सारे लेटर वही है सर, और सारे लेटर वही है, तो यहां देखो A D E I P T T U, इसका मतलब कि सर उसने अल्फाबेट के अकॉर्डिंग जमाया है, और अल्फाबेट के अकॉर्डिंग जमाया है तो यहां एटीट्यूड को बताओ क्या आएगा कि सर अल्फाबेट के अनुसार पहले कौन आएगा? ए, फिर आएगा डी, फिर आएगा आपके पास ई, फिर आएगा आई, फिर आएगा आपके पास ट्रिपल टी और फिर यू। तो ट्रिपल टी एक में ही है, ये रहा A D E I T, इसका मतलब कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी। समझ में आया? ऑप्शन नंबर बी हो गया, ये अपना राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 471 के बाद 472। अब इसमें रीजन को 51 लिखा हुआ है। अब जब इसमें 51 लिखा हुआ है तो क्यों ना अपन इसके नंबर डाल के देखें, तो नंबर डालोगे तो बेटा 18 आएगा, 5 आएगा, 1 आएगा, 19 आएगा, 15 आएगा, 14। सबका सम करो, सबका सम करने पर 47 आना चाहिए। 8 5 13 14, 14 के बाद 9 ऐड कर दो, 23 हो जाएगा, 23 5 28, 28 और 4 कितने होंगे सर? 32। तो यहां पर आपके पास 3 कैरी आ गई है। तो 1 2 3 4, 4 3 7, 42 आए। लेकिन यहां 1 2 3 4 5 6, अगर प्लस 6 करूं तो अपने पास यहां आएंगे 48। हाँ भाई, प्लस 6 करें तो 48 आएंगे। तो क्यों ना अपन इसके अल्फाबेट को अपोजिट करके देख लें। तो अपोजिट करोगे तो मेरे प्यारे बच्चों यहां आप देखोगे कि सर अपोजिट करेंगे तो आंसर आ भी सकता है। आप अपोजिट करें तो आर का अपोजिट आएगा आपके पास 9, ई का आएगा 22, ए का आएगा अपने पास कितना 26, और ये तो 20 और 20 40, यहीं से ज्यादा चला गया। इसका मतलब, इसका मतलब सर ऐसे हो सकता है, इसका मतलब ऐसे हो सकता है कि आर का तो लिख दें अपन 18, ई का अपोजिट कर दें, अगर ई का अपोजिट करूं तो अब ई का होगा 22, ए का अपोजिट 26, एस का 19 रखें, ओ का अपन 12 कर दें, एन का 14 है, एन का 14 ही रखें। अब इनको मैं ऐड करूं 8 और 10, 10 और 6 16, 16 और 9 आप बोलोगे कितने 25, 25 और 2 27 और 4 31 का 1 कैरी 3 आ गई, 1 और 2 3, 3 और 2 5 6 7 8 और 3 11, 111 आए। लेकिन चाहिए तो हमको कितने थे 51, इसका हाफ भी नहीं हो सकता। अब इसका उल्टा करो कि आर का उल्टा करो यानी कि 9 और ई का सेम रखो 5, ए का सेम 1, 19 का उल्टा 8, ओ का 15 सेम रखो, एन का उल्टा कर दो 13। अब ऐड करो 9 और 5 14, 14 15, 15 8 23 होते हैं, 23 और 5 28 होते हैं, और 28 और 3 जाओगे ना तो बेटा 28 और 3 31 होंगे, यानी कि 1, 3 आ गया, 3 4 5 बिल्कुल आ गया 51। देखो कैसे हुआ, समझ में आ गया ना कि कैसे लॉजिक लगाया कि इसने जो वॉवल था ना उसको सेम रखा, कॉन्सोनेंट को अपोजिट किया। तो यहां ऐसे ही चेक करेंगे तो यहां कॉन्सोनेंट को अपोजिट बेटा 13 आएगा, 1 आएगा, 18 का 9 आएगा, 9 आएगा और ये 25 आएगा। नहीं, इसका अपोजिट करेंगे तो y का 2 आएगा। सबको ऐड कर दो, सबको ऐड करेंगे तो तीन चार नौ और चार तेरह है ना, तेरह और नौ बाईस, बाईस और दो चौबीस होते हैं, चार दो और दो और एक तीन, यानी कि थर्टी फोर। थर्टी फोर तो ऑप्शन नहीं है, यानी कि आपने इसमें गलत किया होगा। अगर मैरी की बात करें तो सर तेरह का तो तेरह रहेगा नहीं, अब उल्टा होगा, चौदह होगा, ए का एक रहेगा, आर का नौ रहेगा, आर का नौ रहेगा, वाई का दो रहेगा, लेकिन उल्टा करना है बेटा, वाई का तो दो रहेगा तो कैसे, तो पच्चीस का बाय, हाँ बिल्कुल दो ही तो रहेगा, अपोजिट करना है, विपरीत करना है। चार और एक पांच, नौ और पांच कितने होंगे चौदह, चौदह और नौ की तेईस, तेईस और दो पच्चीस होते हैं बेटा पांच, और उसके बाद दो और एक तीन, थर्टी फाइव आएंगे, पैंतीस, बिल्कुल सही है। इसका मतलब हमें समझ में आया कि लॉजिक क्या लग रहा था फोर सेवेंटी टू में कि सर वोवल को सेम रखा, कॉन्सोनेंट को अपोजिट। अच्छा क्वेश्चन देता है ऐसे। फोर सेवेंटी थ्री, चार सौ तिहत्तर, चार सौ तिहत्तर की बात करेंगे सर इसमें क्या लिखा होगा कि सर इसका नंबर लाके फाइव है, ट्वेंटी फोर है, ये एट है, ये वन है, ये ट्वेल्व है और ये फाइव है। इसमें देखा कि सर नौ है, ये सिक्स है, ये फाइव है, ये टू है, ये भी टू है और ये वाई है, यानी कि पच्चीस है, ये बेटा पच्चीस है। इनका अगर मैं अपोजिट की बात करूं तो अपोजिट नहीं हो रहा इनकी, आप सोचोगे कि सर इनका विपरीत कर लो तो बेटा सबका तो विपरीत नहीं हो रहा, और सबका अगर विपरीत नहीं हो रहा तो दूसरा लॉजिक लगाएंगे। चलिए दूसरा लॉजिक लगाते हैं। आप देखोगे इसमें कि ये फाइव है, फाइव से नाइन प्लस फोर हुआ होगा, लेकिन फाइव से ट्वेंटी फाइव की बात करें ना तो फाइव से ट्वेंटी फाइव की बात करें, ये कैसे हो सकता है, या तो प्लस बीस हुआ होगा और या हमारे पास हुआ होगा अपने पास माइनस में सिक्स। ठीक है भाई। फाइव से नाइन की बात करें तो आप बोलोगे कि सर हो सकता है कि यहां इसमें क्रॉस में कर दिया हो और प्लस में फोर कर दिया। चौबीस से दो की बात करेंगे सर ट्वेंटी फोर से टू कैसे आया, माइनस सिक्स करोगे तो नहीं आएगा, लेकिन चौबीस में अगर अपन जोड़ेंगे सर प्लस में चार तो बिल्कुल प्लस में चार कर देंगे तो चौबीस और चार अट्ठाईस होते हैं, ये आ जाएगा। आठ की बात करें कि सर आठ से बारह, हाँ बारह में बात करें कि सर यहां क्या हुआ तो अब माइनस सिक्स हुआ। देखो माइनस सिक्स प्लस फोर, आगे इसके बाद किसका नंबर था, आगे इसके बाद सर माइनस सिक्स का नंबर था, तो माइनस सिक्स करते तो माइनस सिक्स के कितना आ गया, आठ में छह गए दो आ गया, बिल्कुल आ गया दो। अब आगे प्लस फोर का नंबर है तो प्लस फोर एक में चार क्या पांच, बिल्कुल सही है। क्या लॉजिक लगाया है भाई। अच्छा ऐसे ही ऐसे ही इसमें चेक करेंगे सर, सबसे पहले इनको ऐसे क्रॉस करो तो यहां सबसे पहले आप देखोगे आठ में से छह गए तो छह जाएंगे तो दो बचेंगे सर, लास्ट में बी आएगा जो कि तीन में है। आगे है अपने पास यहां, अब उसके बाद अपने पास हुआ, फिर उसके बाद आप देखोगे सर चौबीस था प्लस फोर हो रहा था, आगे चलते हैं नौ में, नौ में चार जोड़ोगे तेरह आएगा बी, फिर चौदह में से आपको छह घटाना है आठ आएगा यानी कि एच, चार में चार जोड़ना है एच, पांच है इसमें से छह माइनस करना है, पांच में से छह मतलब इकतीस में से छह माइनस करना है, आप बोलोगे कि सर पच्चीस आएगा यानी कि वाई, और यहां चार जोड़ना है तो अट्ठारह और चार बाईस होते हैं, तो देखोगे आपके पास V Y double H, V Y double H M B, जो किसमें मिला ऑप्शन नंबर बी में। तो फोर सेवेंटी थ्री हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 474, 474 और 474 नंबर सवाल की आप बात करोगे कि सर इसमें इसको ये लिखा हुआ है और ये लिखा हुआ है तो कैसे लिखा होगा, इसने क्या दिमाग लगाया होगा कि यहां है 12, फिर है 9, फिर है 1, फिर है 2, फिर 9 है, फिर 12 है, फिर 9 है, फिर 20 है और ये 25 है। क्या लिखा हुआ है नीचे सर, 9 जैसा है, 5 0 7 5 9 5 1 और ये 3। अब ऐसा कुछ ये कोड डिकोड कर रखा है कि इसमें आप चेक करोगे ना तो पता ही नहीं चलेगा कहां से आया। उसके लिए ये चेक कर लेना कहीं कॉपी तो नहीं करवा रहा है। और कॉपी के लिए देखो क्या चेक करोगे, दोनों में एक कॉमन देख लो क्या है। आप देखोगे कि सर दोनों में कॉमन टी आ रहा है। अब यहां टी है, इधर भी टी है, टी को यहां 1 लिख रहा है और टी को यहां 1 लिख रहा है, इसका मतलब कॉपी करना है। क्या करना है, कॉपी। और कॉपी अगर करना है तो सबसे पहले पी का चेक करो, पी का 8 है तो यानी कि पी का 8 आया। आई का क्या है, 5 है सर। सी का क्या है, तो सी चौथे नंबर पे है, चौथे मतलब 2 है सर। उसके बाद टी की बात करें, टी का अभी आपने बताया था कि टी का कितना था, 1, तो पिचासी इक्कीस, तो पिचासी इक्कीस एक में ही आया, जो ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी, बिल्कुल राइट आंसर है, करेक्ट आंसर है। समझ में आया? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। नेक्स्ट में 475 यानी कि 475, और 475 में आप देखोगे कि सर कैंडल का लिखा हुआ है ये, और कैंडल को ये लिख रहा है तो आगे क्या करेगा कि सर अगर मैं नंबर डालूं तो अपने पास है 3, ये 1 है, ये 14 है, ये 4 है, ये एल का 12 है, ई का 5 है। नीचे डालें कि सर 6 है, ये 13 है, 5 है, ये 15 है, ये 2 है और ये 4 है। अब यहां चेक करोगे अपने पास क्या है कि सर 3 से प्लस तीन हुआ होगा, लेकिन यहां देखें plus one plus one plus one, हाँ क्रॉस में जे चेक कर लो, प्लस वन हुआ, प्लस वन हुआ, plus one plus one plus one plus one, cross में प्लस वन हो रहा है और क्रॉस में प्लस वन हो रहा है ना, तो आप इसको भी प्लस वन कर दीजिए, मतलब पीछे से 6 और एक 7 होंगे, 9 और एक 10 होंगे, जे आएगा, 24 एक 25 होगा, 9 और एक 10 होगा, 14 और एक 15 होगा, 7 और एक 8 होगा, तो अपने पास आ जाएगा H O J Y H O J Y J G, यानी कौन सा ऑप्शन नंबर डी। तो मेरे प्यारे बच्चों आपने देखा क्या कि 475 यानी कि 475 वाले क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी आया, और अपने पास यहां क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं कोडिंग डिकोडिंग के 475, 475। सर और कितने सवाल बच रहे हैं? तो मेरे प्यारे बच्चों अभी तो अपने पास बहुत सारे क्वेश्चन बच रहे हैं कोडिंग डिकोडिंग, इस एक ही चैप्टर के इतने सारे इतने सारे सारे अपन क्वेश्चन कर रहे हैं। तो आप देखेंगे अब मेरे प्यारे बच्चों इसमें 476 के बाद यानी कि अगले जो भी क्वेश्चन होंगे उसको नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे। तो मिलते हैं अगली क्लास में, जब तक के लिए गुड बाय।